प्यारे बच्चों यह भी इसके बारे में भी अपन ने जाना था यानि कि कहीं वेर्थ पानी बह रहा है तो हमें उसे वहां बंद कर देना चाहिए जैसे नल अगर खुला है तो अपन को क्या गरना चाहिए बंद कर देना चाहिए और जल की महतु को बताते हुए लोगों को भी समझाना चाहिए कि पानी को वेर्थ नहीं बहाना चाहिए और पानी के उपयोग के बारे में अपन ने जाना था यानि कि अपन सुबह उठने से लेकर रात को सोने तक पानी का उपयोग कहां कहां करते हैं और वर्षा के जल का संग्रहन किस प्रकार करते हैं इस प्रकार पिछले वीडियो में अपन ने पूरा पाट पड़ा था आज हम इस वीडियो में पाट आठ के प्रश्ण उत्तर करेंगे और तीन प्रश्ण आपके ग्रेकारे में दिये हैं लेकन सुन्दर करते हुए पाट का क्रमांक पाट का नाम और दिनाक लगा करके आपको कक्षाकारे में करना है चलिए यहां से शुरू करते हैं पाट आठ जल ही जीवन का आधार यहां देखिए आज कक्षा कार्य क्रमांग लगा या नहीं है आप यहां कक्षा कार्य क्रमांग लगा करके कार्य को शुरू करेंगे देखिए प्रस्न एक क्या है आपने पानी को वेर्थ होते हुए कहां कहां देखा है तो इस प्रकार से कई जगे पर अपन पानी को वेर्थ होते हुए देखते हैं चलिए अगला प्रश्न देखिए प्रश्न उत्तर होने के तुरहत बाद एक लाइन चोड़ेंगे आप लोग अगला देखिए प्रश्न दूसरा आप जल के दुरूपयोग को रोखने के लिए क्या करेंगे ठीक है तो अपन क्या करेंगे देखिए उत्तर है हम अपने आस पास के वेक्तियों को जल का महत्व बता कर जल को वेर्थ नय पहाने की सला देंगे वे कहीं भी नल खुला होगा तो हम उसे बंद कर देंगे यानी पानी को बिल्कुल भी वेर्थ अपन को नहीं गमाना चाहिए देखिए अगला प्रशन तीसरा प्रशन तीसरा प्रशन क्या है सूबह उठने से लेकर रात सोने तक आप पानी को किन किन कामों में उपयोग लेते हैं यानी पानी का उपयोग हम किन किन कार्य के लिए करते हैं किन किन कामों के लिए करते हैं वो आपको लिखना है सवेरे उठने से लेकर रात को सोने तक आप पानी को किन किन कामों में उपयोग लेते हैं सवेरे उठने से लेकर है ना कुला करने में नहाने में खाना बनाने में कपड़े दोने में पानी पीने में बरतन दोने में पेड़ों को पानी देने में तता सोच इत्यादी में हम पानी को काम में लेते हैं यानि कि बिना पानी के कोई भी कारिय संभव नहीं है इसलिए तो का है जल ही जीवन है यानि मनुष्ये को पानी की आउशक्ता होती है उसके साथ जीवजन्तों को भी पानी की आउशक्ता होती है साथ में पेड़ गोदों को भी पानी की आउशक्ता होती है हमारे आसपास कई जानवर देखते हैं, जो पानी पिते हैं, तो देखिए कौन-कौन से जानवर है, हमने आसपास गाय, भेंस, बैल, भेड, बकरी, उंट, कुत्ता, घोडा, घधा, बकरी, बिल्ली, आधी को पानी पिते हुए देखा है, चलिए, आगे, पांच अपरशन दे देखिए, आपने कभी पेड़ पोदों को पानी पीते हुए देखा है, पेड़ पोदे, अपन जैसे तो पानी नहीं पीते, कि अपन गिलास में लेकर के पानी पीते हैं, वेसे तो नहीं पीते, लेकिन आप देखते हो, सभी के गरों में गमले हैं, पोदे हैं, क्या करते है रोजाना अपन उनको पानी देते हैं अगर अपन दो या तीन दिन पानी नहीं देते हैं तो क्या होता है वह पोदे की पतियां है जो सूख जाती है मुर्जा जाती है तो अपन को स्वेम को लगने लग जाता है कि इसमें अपन को पानी डालना चाहिए तब अपन क्या करते हैं गमले में पानी डालते हैं पानी एग यदो दिन डालने के बाद में क्या होता है वापस उनकी पतियाँ पुने हरी-bári हो जाती है इससे अपन को क्या पता चलता है कि पेड़ पोदे भी पानी पीते हैं देखे पांचों प्रशने आपने कभी पेड़ पोदों को पानी पीते हुए देखा है उत्तर हाँ हमने पेड़ पोदों को पानी पीते हुए देखा है यदि हम गमले में पानी नहीं देते हैं तो पोधा मूझा जाता है वह पुने पानी देने पर पोधा हरा बरा हो जाता है ये तुदेख़े होगा सब के गर में पेड़ पोधे होते हैं तो अपन देखते हैं कि अपन गर में अगला देख ये आपके शेत्रों में बर्सात के जल का संग्रहन कैसे करते हैं यानि कि बरसात के पानी को कैसे इकटा करते हैं क्या करते हैं अपन के घरों में क्या होता है पानी का एक टांका बना होता है और छट से पाइप निकाल करके वो पाइप निकाल करके क्या करते हैं टांके में डालते हैं यानि कि जो बारिस आती है वो चट पर आती है तो वो पाइप की साहिता से टांके में पहुंस दिये तो प्रस्ण चटा कौन सा है आपके छेत्र में बरसात के जल का संग्रहन कैसे करते हैं उत्तर है हमारे छेत्र में घरों में टांके बनाकर जल का संग्रहन करते हैं गावों में भी ऐसे होता है ढाणियों में सब जगे टांके बना कर अपन बरसात के जल का संग्रहन करते हैं अगला देखिए आपके विद्याले में जल का संग्रहन कैसे किया जाता है तो अपने भी विद्याले में क्या है देखो हमारे विद्याले में जल संग्रहन के लिए टांका बना हुआ है वे खराब पानी का उप्योग पेड़ों को पानी दे कर किया जाता है चलिए आगे ये देखिए आठवा प्रश्ण पेड़ पोधे पानी की आवशक्ता को कैसे पूरा कर लेते हैं ये उत्तर क्या होगा इसका पेड़ पोधे जड़ों द्वारा पानी सोंग कर पानी की आवशक्ता को पूरा करते हैं अपन पानी देते हैं अपन जो पानी देते हैं वो का जाता है गमले में अगर अपन पानी देते हैं तो वो नीचे जाता है तो वो क्या करता है जहां पर पोदे की जड़े होती है वहां तक पानी जाता है पर जड़े क्या करती है जड़ो द्वारा पानी को सोंक कर पानी के आउशकता को पूरा करते हैं कहते हैं रेगिस्तान का जाज क्यों कहते हैं इसको क्योंकि ये बिना पानी के कई दिनों तक जिवित रह सकता है प्रशन दस देखिए उट के कूबड में क्या होती है उत्तर क्या है उट के कूबड में वसा होती है जो आउशकता पढ़ने पर पानी में बदल जाती है जब उट का आउशकता होती है तो वो पानी में बदल जाती है और वो पानी की पूर्ती उससे कर लेता है इसलिए थे और अभी एक ग्रहकारिय ग्रहकारिय का क्रमांक लगाना और यह आपको स्वेम गरना और एकदम आप लोग कर सकते हैं इसी प्रकार के तीन प्रशने हैं यदि आपके घर में दो दिन तक पानी नहीं आए तो क्या होगा आपके घर में पानी किस-किस में भर कर रखा जाता है यह पहले समझाय में आपको उतर करने हैं आपके घर में पानी कौन बढ़ता है इस प्रकार से यह दस प्रशन तो आपको कक्षा कारिय में और तीन प्रशन आपको ग्रहकारिय में करने हैं एक साथ नहीं करने हैं दो दो कोपी में काम करना है धन्यवाद